आज हम पढ़ने जा रहे हैं going downhill on a bicycle. ये जो आप देख रहे हैं आपके स्क्रीन पर जो ये चित्र है, एक बच्चा है जो छोटी पहाड़ी से नीचे की ओर आ रहा है और उसके पास है एक bicycle, bicycle से वो नीचे की ओर आ रहा है। आप भी कभी साइकिल चलाते होंगे तो आपने ये देखा होगा, आपने ये एक्सपीरियंस किया होगा, आपका ये अनुभव रहा होगा कि जब भी आप ऊँची चोटी से, ऊँचे पहाड़ से या फिर ऊँची जगह से जब आप साइकिल चला कर आते हैं तो आपने महसूस किया होगा कि आपको पैडल पैडल नहीं मारना होता है। आप सिर्फ सीट पर अपने बैठे होते हो और आप अपने पैर को स्थिर रखे रहते हो और साइकिल खुद ब खुद चलती जाती है। ये तभी होता है जब आप किसी ऊँचे स्थान से नीचे की ओर जा रहे हों, ठीक है, आप सड़क पे ही हैं और कभी-कभी ऐसा होता है कि आप आपको कोई कोई ब्रिज को चढ़ना होता है। जब आप ब्रिज की ओर चढ़ते हैं तो काफ़ी दम लगाना पड़ता है, काफ़ी ज़ोर लगाना पड़ता है। और जब आप उस ब्रिज से जब आप नीचे की ओर आते हैं तो बस आपने एक पैडल एक पैडल मारा और उसके बाद अपने पैर को स्थिर कर लिया, हाथ को हैंडल हैंडल को हाथ से पकड़ लिया और bicycle खुद ब खुद चलती जाती है। ये भी सेम यही चीज़ हो रहा है इस बच्चे के साथ। ये बच्चा एक छोटी सी पहाड़ी पर गया है और फिर वहाँ से जब वो आता है तो उसे पैडल नहीं मारना होता है और हवा में वो अपने पैर को ऊँचा उठा लेता है और पूरा मस्ती करते हुए। और आपने ये भी देखा होगा अक्सर कि जब हम जाते हैं कहीं पर घूमने के लिए, खासकर झूले पर जब हम चढ़ते हैं तो जब हम नीचे की ओर आते हैं तो काफ़ी ज़ोर से हम चिल्लाते हैं, है ना? ऐसा होता है ना, काफ़ी खुशी से, उमंग से हम चिल्लाते हैं। इस बच्चे के साथ भी यही हो रहा है, वो काफ़ी एंजॉय कर रहा है, चिल्ला रहा है। तो आइए देख लेते हैं क्या कह रहा है ये। ये जो पोएम है, इसे इस पोएम को लिखा है हेनरी चार्ल्स बिचिंग ने। अगर आपके पास लाइट की प्रॉब्लम होगी थोड़ी सी तो इसके लिए सॉरी, क्योंकि मैं, मैं मुझे उतना एक्सपीरियंस नहीं है इसमें, इन सब सिस्टम में। फिर भी मुझे मेरी कोशिश है कि मैं आपको अच्छे से बता पाऊँ। ये देखिए, हेनरी चार्ल्स बिचिंग ने इसे लिखा हुआ है। तो चलिए देख लेते हैं। With lifted feet hands still. ये देखिए, विद लिफ्टेड, लिफ्टेड का मतलब होता है, लिफ्ट का मतलब होता है ऊपर की ओर उठा लेना, ऊपर की ओर उठाना। फीट, फीट देखिए किसको बोलते हैं, फुट मतलब होता है पैर, एक पैर को फुट बोलते हैं, और दोनों पैर हो गया तो क्या बोलेंगे, फीट। जैसे एक दांत को हम लोग बोलते हैं तूत, ठीक है, और बहुत सारे दांत हो गए तो हम क्या बोलते हैं उसको, तीत। ठीक वही चीज़ यहाँ पर भी है। देखिए क्या है कि दोनों पैर, ठीक है, विद लिफ्टेड फीट यानी कि अपने दोनों पैरों को हवा में उठाए हुए। अब हवा में उठाए हुए का मतलब हो गया कि वो पैडल पे भी अब उसका पैर हो सकता है या पैडल से भी उसने अपने पैर को हटा लिया हो। अब ये दोनों कुछ आप समझ सकते हैं, ठीक है, आपको जो अच्छा लगे। अपने दोनों पैरों को हवा में उठाए हुए, और उसके हाथ स्थिर हैं। स्थिर है मतलब शांत है, यानी हैंड, यानी कि वो साइकिल के हैंडल हैंडल को उसने पकड़ा हुआ है। Clear? I am poised and down the hill. ये जो लड़का क्या कह रहा है, पोइज्ड का मतलब होता है संतुलित, बैलेंस्ड, यानी कि कॉन्फिडेंट में है वो। I am poised, जब वह छोटी पहाड़ी से नीचे की ओर आ रहा है, हिल का मतलब होता है छोटी पहाड़ी, डाउन का मतलब नीचे, जब वो छोटी पहाड़ी से नीचे की ओर आ रहा है तो उसने संतुलन बनाए रखा है। Dart with heedful mind, dart समझते हैं, एक तरह का तीर होता है जो हवा में हम उसे फेंकते हैं तो काफ़ी तेज़ गति से जाता है। तो यहाँ पर डार्ट का मतलब क्या होगा, टू मूव क्विकली, यानी कि जल्दी से, तीव्र गति से, तेज़ी से। यहाँ पर तीर नहीं आएगा, इसका मतलब क्या होगा, टू मूव क्विकली, यानी कि बहुत तेज़ी से आना। डार्ट विद हीडफुल माइंड, वो बहुत तेज़ी से सावधानी पूर्वक नीचे आ रहा है। हीडफुल का मतलब होता है सावधानी पूर्वक, यानी कि केयरफुल, वो बहुत सावधानी पूर्वक नीचे आ रहा है, यानी कि जब वो ऊंची चोटी से जब आ रहा है, ऊंची पहाड़ी से आ रहा है, तो उसने अपने दिमाग को शांत करके रखा हुआ है, ठीक है, थोड़ा भी मिस्टेक वो नहीं करना चाहता है। The air goes by in a wind. अब एयर का मतलब समझेंगे, देखिए एयर का मतलब क्या होता है, एयर का मतलब होता है हवा, एयर मीन्स हवा, जो आसपास हमारे और आपके हवा है। और विंड का मतलब होता है तेज़ी से बहने वाली हवा को हम लोग विंड बोलते हैं, ठीक है। तो air goes by in a wind, जब वह बच्चा, जब वो लड़का पहाड़ी से नीचे आ रहा है तो हवा काफ़ी तेज़ बह रही है। है तो होता है ना कि आप जब बाइक पे बैठे हुए हैं तो आपने महसूस किया होगा, या कार में आप बैठे हुए हैं और जब आप शीशा आप नीचे करते हैं तो आपने क्या देखा होगा कि आप महसूस किए होंगे कि हवा जो हवा जो है आपके चेहरे पर लग रही है, है ना, काफ़ी तेज़ी से। तो जो तेज़ी से हवा चल रही है उसको हम लोग विंड बोलते हैं। जब वो लड़का भी पहाड़ी से नीचे आ रहा है तो हवा काफ़ी तेज़ी से बह रही है। Swifter and one minute, swifter swifter and yet more swift. Swifter का मतलब होता है फास्टर, फास्टर मतलब बहुत तेज गति से। Swifter and yet more swift, और जित मतलब उसकी bicycle बहुत तेज गति में है और वह उसकी स्पीड को और उसकी स्पीड और भी बढ़ती जा रही है, यानी कि जब वो पहाड़ी से जब वो नीचे की ओर आ, आ रहा है तो उसकी साइकिल तो स्पीड में है ही, लेकिन और भी ज़्यादा स्पीड में उसकी साइकिल होती जा रही है, उसके उसका जो स्पीड है, साइकिल का जो स्पीड है वो बढ़ता जा रहा है। Makes the lungs laugh the throat cry, sorry the till the heart with a mighty lift makes the lungs laugh the throat cry.
देखिए यहाँ पर, यहाँ से पढ़ना था मुझे, till the heart with a mighty lift. देखिए माइटी लिफ्ट का मतलब क्या होता है, फुल ऑफ एक्साइटमेंट, पूरे एंजॉय से भर जाना। Makes the lung laugh the throat cry. इसका देखिए ऐसे हम इसका अर्थ समझेंगे। यहाँ पर क्या है, लाफ, लंग्स लाफ, यानी कि उसका फेफड़ा थोड़ी हंसता है, उसका हार्ट थोड़ी हवा में उड़ने लगता है, ऐसा थोड़ी होता है। क्या इसको हम अर्थ क्या हम इसका निकालेंगे कि ज़ोर से जब वो तेज गति से, जब वो तेज गति से पहाड़ी से नीचे आ रहा है तो ज़ोर से चिल्लाने की वजह से, ज़ोर से चिल्लाने की वजह से नहीं होता है कि जब हम लोग झूला झूलते हैं, ऊपर की ओर जाते हैं, नीचे आते हैं तो ज़ोर से चिल्लाते हैं, खुशी से, खुशी के मारे हम लोग चिल्लाते हैं ना। तो जब वो लड़का तेज़ गति से पहाड़ी से नीचे आ रहा है तो वह ज़ोर से चिल्लाता है और चिल्लाने की वजह से, चिल्लाने की वजह से उसका पूरा शरीर फुल ऑफ एक्साइटमेंट, पूरा एक्साइटमेंट से उसका शरीर भर जाता है, है ना। वो इतना मस्ती करता है कि वो ज़ोर से चिल्लाता है, उसे काफ़ी आनंद आता है, तो उसका पूरा शरीर इंजॉय से भर जाता है। इसका अर्थ यहाँ पे ये निकलेगा। आगे O bird see, see bird I fly. वो लड़का बोल रहा है ओ चिड़िया रानी देखो, देखो रानी यहाँ मतलब क्यों नहीं दिया हुआ है, लेकिन एक सेंटेंस को अच्छा बनाने के लिए हम ऐसे बोल सकते हैं, ओ चिड़िया देखो, देखो मैं भी तुम्हारी तरह उड़ रहा हूँ, ऐसे भी बोल सकते हैं, या मैं ऐसे बोल सकता हूँ अच्छा और लगे बच्चों को, ओ चिड़िया रानी देखो, देखो मैं भी तुम्हारी तरह उड़ता हूँ। आगे है is this, is this your joy, क्या यही है, क्या यही तुम्हारा आनंद है। इसको ऐसे भी बोल सकते हैं, क्या तुम्हें भी उड़कर उतना ही मज़ा आता है, या इसको ऐसे भी बोल सकते हैं, क्या तुम्हें भी उड़कर इतना ही मज़ा आता है, क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है। O bird then I though a boy, ओ चिड़िया हालांकि मैं एक लड़का हूँ, दो का मतलब क्या होगा, हालांकि, यद्यपि, हालांकि मैं एक लड़का हूँ। For a golden moment share your feathery, feathery life in air. अब देखिए यहाँ पे फेदरी मतलब लाइफ का मतलब है कि life of a feathered bird, एक चिड़िया का वो जो पंख वाला जो होता है लाइफ, उसके बारे में बात हो रही है। लेकिन वो इंजॉय कौन कर रहा है, वो लड़का कर रहा है। तो उस लड़के को उस चिड़िया की तरह मजा आ रहा है, और चिड़िया को बोल रहा है कि देखो चिड़िया रानी, मैं भी तुम्हारे तरह ही हवा में उड़ रहा हूँ, जिस प्रकार से तुम्हारा पंख है, तुम उड़ते हो, तुम मज़ा ले रही हो, उस प्रकार से मैं भी मज़ा कर रहा हूँ। तो कैसे कह रहा है ये कि for a golden moment share, मैं इस सुनहरे पल को तुम्हारे साथ शेयर कर रहा हूँ, साझा कर रहा हूँ। Your feathery life in air, जैसा तुम अपने पंख से हवा में एंजॉय करती हो। इसको ऐसे भी बोल सकते हैं दूसरे तरीके से, मैं एक लड़का होकर तुम्हारी तरह उड़ रहा हूँ और जैसे तुम उड़ती हो वैसे मैं भी हवा में उड़ रहा हूँ, ऐसा लगता है मानो मेरे पास भी पंख हैं। ये था going down, going downhill on a bicycle. आपको उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। I hope video थोड़ा सा लंबा हो गया समझाने के चक्कर में। चलिए बाय।